नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। आप सभी का स्वागत है hindidevtuts पर। और आज हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे बिल्कुल free मे अपना एक website बना सकते हैं। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके पास फिलहाल पैसे नहीं है, या फिर आप स्टूडेंट हैं, या फिर आप बिगनर्स हैं जो कि website कैसे बनता है आप सीखना चाहते हैं, उनके लिए है। अगर आप वेब डिज़ाइनिंग, web development के स्टूडेंट हैं तो ये वीडियो आपका कोई काम का नहीं है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे sites के बारे में बताऊंगा, ऐसे टूल्स के बारे में बताऊंगा जहां से आप जाके अपना website बना सकते हैं। बिल्कुल free है, उसके लिए ना ही आपको domain चाहिए, ना ही आपको hosting चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। अगर आपको कोडिंग नहीं आता, आपको प्रोग्रामिंग नहीं आता, तो भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बड़ी आसानी से अपने लिए एक website बना सकते हैं और ये बिल्कुल बिगनर्स के लिए है। अगर आपको पहले से पता है तो इस वीडियो को बिल्कुल ना देखें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहला जो साइट है जहां पे आप अपना free website बना सकते हैं उसका नाम है WordPress डॉट कॉम। जी हाँ, WordPress डॉट कॉम। और यहाँ पे अगर आप WordPress डॉट कॉम खोलेंगे तो आपको एक सी प्लान का ऑप्शन आएगा। अगर आप यहाँ पे जाएंगे तो उसका प्लान आपको दिखेगा। यहाँ पे free वर्जन भी है, आप लाइफ टाइम के लिए free में अपना website बना सकते हैं। बस इसमें दिक्कत ये आएगा कि आपको जो domain मिलेगी वो एक सब domain होगी। मतलब यहाँ पे WordPress डॉट कॉम नहीं, आपका जो साइट होगा वो WordPress डॉट कॉम से पहले एक सब domain होगा। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, मान लीजिए कि ये WordPress डॉट कॉम है, तो मेरा अगर यहाँ पे साइट होता तो यहाँ पे इस तरह से होता, यहाँ पे होता एडवर्ड, ठीक है, डॉट वर्डप्रेस डॉट कॉम। इस तरह से आपको मिलेगा सब domain और यही आपका domain होगा और आपको hosting के लिए कोई पैसे देने नहीं है। और यहाँ पे आप साइन अप करके आप अपना website बना सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है और इससे आप वर्डप्रेस भी थोड़ा बहुत सीख जाएंगे। और आगे मैं एक दूसरी साइट की बात बत-, आपको मतलब बताना चाहूँगा और वो साइट का नाम है Wix dot com. Wix dot com भी बिल्कुल free है। आप यहाँ पे आके अपना website बना सकते हैं और आपको मिलेगा free domain, free hosting और आपको खुद से कोई प्रोग्रामिंग नॉलेज होना बहुत ज़रूरी नहीं है। और यहाँ पे भी बहुत ही अच्छी और ज़बरदस्त साइट बन सकती है। और ये सारा चीज़ जो मैं बता रहा हूँ वो बिगनर्स के लिए है और जिनको कोडिंग नहीं आता उनके लिए है। जो लोग वेब डिज़ाइनिंग सीख रहे हैं उनके लिए बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं बता दूं कि साइट तो आप बना लेंगे, आपको सब domain मिल जाएगी, hosting भी मिल जाएगी, लेकिन ये दोनों साइट में एक प्रॉब्लम है। वो प्रॉब्लम है कि आप चाहें तो ये जो विक्स डॉट कॉम है यहाँ पे आपका जो domain है अपना खुद का domain, जैसे कि एग्जाम्पल डॉट कॉम, जैसे एडवर्ड डेन डॉट कॉम अगर मैं बनाना चाहूँ तो बिल्कुल मैं बना सकता हूँ, लेकिन उसके लिए ये लोग छोटा सा चार्ज करते हैं। तो ये प्रॉब्लम नहीं है, ये इनका प्रीमियम है। अब सुनिए प्रॉब्लम।
अगर आप विक्स डॉट कॉम से और वर्डप्रेस डॉट कॉम से अगर फ्री साइट बनाते हैं तो बन तो जाएगी, लेकिन फ्री साइट में हमेशा याद रखिए कि कुछ तो डीमेरिट होते होंगे, मतलब इसकी कुछ नुकसान तो होती होगी। अगर आपने वर्डप्रेस डॉट कॉम या विक्स डॉट कॉम से साइट बनाया है तो आप गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे, तो ये है प्रॉब्लम। फिर भी मान के चलते हैं कि फ़िलहाल आपके पास पैसे नहीं हैं या फिर आप टेस्ट करना चाहते हैं कि आपका ब्लॉग चलेगा नहीं चलेगा, तो उसके लिए आप बिना पैसे खर्च किए क्या कोई उपाय नहीं है? बिल्कुल है, और उसके लिए एक साइट है, वो है ब्लॉगर डॉट कॉम। ये गूगल कंपनी का खुद का है, इसे गूगल ने एक्वायर किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप अपना साइट बनाएंगे तो यहाँ पे भी आपको एक सब domain ही मिलेगा, जैसे कि मान लीजिए एडवर्ड डॉट ब्लॉगर डॉट कॉम, और वहाँ पे मैं अपना ब्लॉगिंग स्टार्ट कर सकता हूँ। यहाँ पे लाखों करोड़ों लोग ब्लॉग करते हैं बिना ही अपना domain का, मतलब फ्री domain यूज करके यहाँ पे ब्लॉगिंग की जाती है और लोग एडसेंस से अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं। ब्लॉगर और बाकी दोनों में यही डिफरेंस है कि ब्लॉगर में आप गूगल एडसेंस अपने लिए अप्लाई कर सकते हैं, मतलब आप जो भी website बनाएंगे वहां से गूगल एडसेंस लगा के अर्निंग आप कर पाएंगे। और ऐसे बहुत सारे और भी साइट है जहां से आप फ्री hosting और फ्री domain और फ्री साइट बना सकते हैं, लेकिन ये तीनों बेस्ट है। आप इस तीनों में से किसी को चूज करिए, और कोई मुझे अगर पूछेगा तो मैं ब्लॉगर ही कहूँगा कि ब्लॉगर में अपना ब्लॉगिंग स्टार्ट करना चाहिए। और तीनों ही में आपको अपना domain लगाने का ऑप्शन मिलता है, आप अपना domain परचेस करके इनके साथ यूज कर सकते हैं। तो domain का खाली आपको पैसा देना होगा, बाकी hosting ये लोग खुद समझेंगे और आपकी जो website है वो खुद आप बना सकते हैं। और गूगल एडसेंस से अगर अर्निंग करनी है तो आपको ब्लॉगर ही चुनना चाहिए। और लास्ट में जाने से पहले एक चीज़ और बताऊंगा कि अगर आपको सच में अपना खुद का पर्सनल प्रोफेशनल साइट अगर चाहिए तो इनका एक अल्टरनेटिव है जो मैं आपको बताना चाहूँगा, और वो है वर्डप्रेस। ये वर्डप्रेस डॉट कॉम नहीं, डॉट कॉम एक उनका प्रीमियम सेक्शन है, ठीक है, ये कमर्शियल है। और एक चीज़ है वर्डप्रेस जो है वर्डप्रेस डॉट ओ आर जी, ठीक है। आप dot WordPress dot O R G पे अगर जाएंगे तो आपको वहाँ पे वर्डप्रेस मिलेगा, जहाँ से आप ये एक सी एम एस है जिसको आप खुद डाउनलोड करके अपना domain hosting खरीद के, वहाँ पे थोड़ा पैसा खर्च होगा लेकिन अपना खुद की साइट हो जाएगी। जैसे बाकी लोगों का ब्लॉग है, पर्सनल ब्लॉग है, तो domain आपका, hosting भी आपका, और वर्डप्रेस जो है ये सेल्फ होस्टेड है, मतलब आप इसको लेके वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं और हर hosting के साथ में वर्डप्रेस अवेलेबल होती है। तो वहाँ पे आप आराम से गूगल एडसेंस लगा सकते हैं और आज के टाइम पे वर्डप्रेस पढ़ना बहुत ही आसान है। hindidevtuts में वर्डप्रेस का पूरा ट्यूटोरियल सीरीज है, आप देख सकते हैं कि किस तरह से अपने लिए आप वहाँ पे जाके अपना ब्लॉग बना सकते हैं, अपना बिजनेस साइट बना सकते हैं, अपना ई कॉमर्स साइट बना सकते हैं। तो देखा जाए तो मेरा सजेशन रहेगा कि कभी भी फ्री hosting, free domain और फ्री साइट बना के कुछ फ़ायदा नहीं होता है, इसलिए बेटर होगा कि आप लोग website बनाना सीखें। हो सके अगर आप आईटी लाइन में जाना चाहते हैं तो वेब डिजाइनिंग सीखें, web development सीखें, और अगर आप कोई बिजनेस प्रोफेशनल हैं, आप कोई काम करते हैं तो आप वर्डप्रेस सीखें, आपको कोडिंग सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप एक से एक बड़ी ज़बरदस्त साइट बना सकते हैं। ये सारा इन्फॉर्मेशन आप हमारे वर्डप्रेस ट्यूटोरियल्स में देख सकते हैं। ये बहुत छोटा सा वीडियो था, लेकिन उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन होगा जो आपके लिए काम आ सकती है। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। आपका होस्ट और दोस्त एडवर्ड। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद।